दोस्तों फर्ज कीजिए कि आपके फेवरेट रोस्टर doraemon सीरीज का हिस्सा होते और doraemon सीरीज में वो भी एक कैरेक्टर होते suneo की तरह, और मैं उनको डब कर रहा होता तो वो लोग कैसा साउंड करते हैं, है ना? बड़ी इंटरेस्टिंग सी चीज। तो आज मैं आपके तीन फेवरेट रोस्टर्स को अपनी आवाज देने वाला हूं, उनको डब करने वाला हूं। suneo की जगह अगर मैं उनको आवाज देता तो वो कैसा साउंड करते हैं कि आज की वीडियो देखने के बाद आपको पता चल जाएगा। हेलो एवरीवन, मैं wajahat hasan यानी कि आपका अपना suneo। तो दोस्तों आपको एक काम ये करना है कि नीचे कमेंट सेक्शन में बताना है कि मेरी आवाज out of these three roasters सबसे ज्यादा बेस्ट मैच किसके साथ कर रही है। वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Let's start with Dhiru Monchik.
Hey guys, it's me Dhiru Monchik और दोस्तों स्वागत है आपका नई वीडियो में। तुम्हें नया माइक दिख रहा होगा क्योंकि पुराना वाला टूट गया है। इस पे मैं गाने रिकॉर्ड करता हूँ वैसे तो, पर जब तक वो ठीक होता है या नया आता है तब तक इससे काम चलाएंगे। सो गाइस, आज हम बात करने वाले हैं सुष्मिता सेन और ललित मोदी के बारे में। सो गाइस, तुम में से काफी सारे लोग जो हैं इनको जानते होंगे, सुष्मिता सेन भाइयों, she is the first Indian Miss Universe.
अच्छा।
लेकिन अब ये हमारा जो दिल है ना दोस्तों, ये चूर चूर हो चुका है। ये अदरक जैसा दिखने वाला इंसान जो है इनको डेट कर रहा है।
तब क्या देखना पड़ रहा है?
और मैं इसको अदरक जैसा इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि भाइयों ये बहुत हमामी है। उसके बारे में बाद में बात करेंगे, पहले तुम ये फोटो देखो भाई यार। भाइयों अब ये फोटो वायरल हो रहा था तो मैं तो देख के सोच रहा था कि सुष्मिता सेन के पिताजी हैं क्या, बाद में पता लगा दोस्तों बॉयफ्रेंड है, बॉयफ्रेंड। सो भाइयों इसका नाम है ललित मोदी और ये बहुत बड़ा वाला भगोड़ा है। इसने देश के साथ जो है फ्रॉड कर रखा है। He is a founder of IPL। IPL चचा ने बनाया था। अब तुम पैंट कोट अंदाजा लगा दो, जिस इंसान ने पूरे देश को सट्टा खिला दिया वो कितना ही हमामी होगा।
अब बारी है lakshay chaudhary की। Let's start.
लोग होते हैं ना जो मेले पे लगाते हैं, राखी के दिन राखी बेचेंगे, दिवाली के दिन दिवाली के त्योहार बेचेंगे, वो सबसे बड़ा एंटरप्रेन्योर है।
तुम लोग भी इस व्यक्ति के इंटरनेट पे ज्ञान से काफी परेशान हो गए, I know. पर यह व्यक्ति कोई मोटिवेशनल स्पीकर नहीं है, नहीं ये कोई IITian भी नहीं है, नहीं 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 नहीं, ये कोई MBBS भी नहीं है। ये है प्रफुल्ल MBA ज्ञान वाला, I mean MBA चाय वाला। भाई ने अपनी जिंदगी की किसी घड़ी में 3-4 चाय एक साथ बेच दी और तब से हमारी और जनता की सूंड में पाइप लगाकर पूरा ज्ञान पेल रखा है।
सब कुछ आसान है पर करता कोई नहीं है।
आपने भी इस लौंडे को इंटरनेट पे बहुत जगह ज्ञान देते हुए देखा होगा। तो ये MBA चाय वाला है कौन? आजकल के छपरी और बेरोजगार लड़के दादा की जमीन के अगेंस्ट लोन उठा के एक नया स्टार्टअप डालते हैं और फिर अपने Instagram बायो में लिख देते हैं एंटरप्रेन्योर। कंट्रोवर्सी के बिना हमारा चैनल और सोशल मीडिया पेड प्रमोशन के बिना इनकी चाय फ्रेंचाइज, दोनों का हाल एक जैसा है। तो ये भी संदीप महेश्वरी की तरह मोटिवेशन देते हैं, बस फर्क इतना है कि संदीप महेश्वरी की वीडियो देखने के बाद बंदा एटलीस्ट 2-3 दिन मोटिवेट रह जाता है, पर प्रफुल्ल की वीडियो देखने के बाद तो प्रफुल्ल के खुद का धंधा डूबा जा रहा।
चाय का ठेला चलाना, आपके चाय के ठेले वाले, मोमोज वाले, पोहे जलेबी वाले, बुरा मत मानना, पर हो सकता है हमारे माँ बाप से ज्यादा कमा रहे होंगे।
अरे छोटू कम चिल्ला और एक कटिंग चाय लगा। इनकी चाय की सबसे खास बात यह है कि उसके नाम पे एक यूट्यूब चैनल है जहां चाय के अलावा सब कुछ बिकता है। ना ही तो इनकी चाय खास है, ना ही इनकी सर्विंग खास है, खास है तो इनकी PR। जब मैंने रिसेंटली प्रफुल्ल के लिए ट्वीट किया तो काफी सारे 10वीं 12वीं फेल लौंडे जिनकी गर्लफ्रेंड उनको छोड़ के चली गई और अब वो प्रफुल्ल की लॉजिकल मोटिवेशनल वीडियोस देख के फ्यूचर में बिजनेस टाइकून बन के ठुकरा के मेरा प्यार मेरे इंतकाम देखेगी कि सपने देख रहे हैं, वो ऑफेंड हो गए और बोले अबे तू जलता है परफुल से, परफुल बहुत ही सक्सेसफुल इंसान है। तू महीने में कितना कमाता है? परफुल तो महीने में करोड़ों कमाता है। मैं उनसे कहना चाहता हूँ भाई प्लीज थोड़ी रिसर्च कर लो यार, परफुल की नेटवर्थ मुश्किल से करोड़ों में है, महीने का प्रॉफिट तो भाई पिछले 2 साल से जीरो चल रहा है उसका। भाई तुम जैसे बच्चों को ना वो चाय और मोटिवेशन के नाम पे अपनी फ्रेंचाइज बेच रहा है।
मतलब अगर आप नौकरी भी कर रहे हो तो सोचो ना एमडी सीईओ बनने की, आप सोचो ना वीपी बनने की, आप सोचो ना।
भाई सोचने की ही बात है तो मैं तो अपने आप को अंबानी परिवार का वारिस सोच रहा हूँ। यही होता है जब आप राकेश झुनझुनवाला के बारे में पढ़ने के बजाय wolf of the Wall Street से इंस्पिरेशन ले लें। मार्केटिंग ट्रक्स और मोटिवेशन के नाम पे सोशल मीडिया फेम सिर्फ कुछ ही टाइम टिक सकती है। पर एमबीए चाय वाला सुन के ये मत सोच लेना कि भाई ने एमबीए कर रखी है। एमबीए तो भाई सिर्फ एक ही दिन को गया था, लेकिन जो हाल चल रहा है मुझे लग रहा है वापस एमबीए पूरी करनी पड़ेगी।
मैं स्टेबल इनकम वाली जॉब के लिए मेरे पास एक या दो आंसर। जब तक आपके घर में सोने की जगह है और आपको दाल रोटी मिल रही, इससे नीचे तो नहीं जाओगे। जब तक इससे नीचे ना जाओ रिस्क लेते रहो।
हाँ भाई, इससे नीचे ना जाओ तब तक रिस्क लेते ही रहना। उसके बाद सीधा पीरागढ़ी के फ्लाईओवर पर सोने के दिन आ जाएंगे।
रोस्टर्स की बात हो और thugesh भैया का नाम ना लें, ऐसा कैसे हो सकता है? Let's go with Thugesh भाई।
Hello mister daddy, here comes your daddy. So पहली बात, जो मेरी ऑडियंस है उनको पता है कि मेरे रोस्ट काफी चिल होते हैं एंड काफी नॉन ऑफेंसिव होते हैं। ये वाला ऑफेंसिव होगा क्यों? बैक स्टोरी बताता हूँ। तो मैंने अपने पिछले वीडियो में अदनान शेख के इस वीडियो पर रिएक्ट किया था। ये पहले एंगल में यहाँ पे चश्मा रखा है, जब ये दूसरी तरफ मुड़ा चश्मा गायब हो गया, और जब ये वॉक करने लगा तो कुछ अलग ही चश्मा आ गया जिसपे अदनान ऑफेंड हो गया। कोई बात नहीं, मैं उसको ब्लेम नहीं करूंगा because लड़के को बेइज्जती और रोस्ट की इतनी आदत हो गई है। और इस वीडियो में मैंने उसके बजाय उसके चश्मे का मजाक उड़ाया था। Don't worry भाई, इस वीडियो में कमी पूरी करूंगा। तो अदनान, तूने खुद ही कैप्शन में लिखा था इस वीडियो में क्या गलत है बताओ, और मैंने तो अभी तक तेरी एक्टिंग के बारे में बताया भी नहीं था। जिस वीडियो को मैं खुद एक रोस्ट नहीं मानता तू उससे ऑफेंड हो गया। तुझे ऑफेंड होना और ऑफेंड करना बहुत पसंद है, तो आज का वीडियो तेरे लिए। काफी सारी स्टोरीज में मेंशन करके मुझे #Thugesh बुला रहा था। यस, आज की वीडियो में मैं तेरे लिए वही हूँ। फ्लैशबैक में जाते हैं, मैंने अदनान पर 2 साल पहले एक वीडियो बनाया था जब इन्होंने बहुत सारे कांड किए थे। ये अदनान ना बहुत एड़ा है। हाँ?
अदनान है ना, वो बहुत एड़ा है।
तो मैंने बोला चलो सुनते हैं कॉल रिकॉर्डिंग।
छोटा मोटा गेम नहीं करने का। <laughs> कैरी की वीडियो और लक्ष्य की वीडियो दोनों उड़ गई है, अभी और काम चालू।
कशाला यही करता है रे। 2 साल पहले मैंने वीडियो बनाया था और अभी मैं कुछ चीजें बिल्कुल नहीं बदली हैं, जैसे मेरा शर्ट और अदनान की बुद्धि। एनीवेज, मैं केरला में था एंड मुझे इसका कॉल आया एंड ये मुझे माँ बहन की गालियां देने लगा, मारपीट की धमकी देने लगा। केरला में अगर फ्लर्ट्स के बाद कोई घटिया एंड वाहियात चीज आई है ना, तो वो है अदनान शेख का कॉल। और अदनान ने मुझे रात को 2:30 बजे कॉल किया जब मैं सो रहा था and he was like hello, मैं अदनान शेख बोल रहा है, and I was like sorry भाई, मेरी गाड़ी में ट्यूबलेस टायर है।
तूने इस वीडियो में बोला था कि तू पहले सिम कार्ड बेचता था। सेम पिंच ब्रो, मैं भी बेचता था, लेकिन फर्क ये रह गया कि तेरी कॉल करके परेशान करने की आदत अभी तक गई नहीं।
छोटा मोटा गेम नहीं करने का।
यही तो फर्क है तुम में और हम में। हमें देख के लोग हाथ जोड़ते हैं, तुम्हें देख के लोग हाथ उठाते हैं। एंड I am sure आज भी तेरे से कोई आइडिया मांगता होगा तो तू सिम कार्ड ही देता होगा।
आगे मैं किसको अपनी आवाज दूं, किसकी डबिंग सुनना चाहते हो, मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। उम्मीद है आपको आज मजा आया होगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much watching, see you in the next one, bye bye.